Hello friends, welcome to my channel Vidya Beauty So guys, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप घर परी इसक्रब कैसे बना सकते हैं जी हाँ दोस्तों, अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताई था कि आप स्क्रब को कैसे करें सकत करने का सही समिकण और इससक पर करने से हमें क्या-क्या फाइदे होते हैं तो यह मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताए था तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिये तो उसका लिंक मेंने नीचे दिस्क्रप्शन बोक्स में दिया हुआ है तो आप वहां से उस वीडियो को जरूर देखें उस वीडियो में आपको पताया गया है कि आप इसक्रब को किस तरीके से करें सही तरीके से ताकि आपको इसक्रब करने का फाइदा हो तो आप वहां से उस वीडियो को जरूर देखे मार्केट में मिलने वाले इसक्रब काफी ज्यादा मेंगे होते हैं तो हर कोई नहीं खरीद पाता है और इनमें काफी मात्रा में केमिकल भी होते हैं जो हमारे स्कीन को सूट नहीं करते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप घर पर ही कैसे इसक्रब बना सकते हैं और आप इसको कैसे अपने फेस पे यूज कर सकते हैं और घर के बनाए हुए इसक्रब में कोई केमिकल भी नहीं होता है तो यह आपकी स्कीन को कोई नुकसान भी नहीं पोचाएगा तो आप इसे आराम से बेजिजक यूज कर सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ एक ऐसे इसक्रब के बारे में जिसे यूज करके आप अपने स्कीन से सारे ब्लेक एट्स वाइट्स इतनी भी डेडिक के ने उसको रिभू कर सकते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी कि सुजी से हम किस तरह इसक्रब तयार कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों अभी तक आपने सुना होग मैं होगा किसी का हलुआ बनता है या सुजी की पोड़ सारी रेसिपिस बनती है चोखाने में तो बहुत टेस्टी होती है और हम घाते इस तो आज मैं आपको बताऊंगी कि सुजी खाने के साल साथ हमारे स्कीन के लिए लए कितनी ज्यादा है जी हाँ दोस्तों हम सुझी से स्क्रब भी पना सकते हैं तो चलिए अब हम बनाते हैं सूजी से एक स्क्रब बनाने के लिए सबसे पहले हमें जरुवत पड़ेगी एक चमच सूजी की और एक चमच हनी और कुछ बुंदे लेमन यानि की दीबू का रस जी हां दोस्तों आपको क्या करना है एक चमच सूजी इसके अंदर आपको एक करना है एक चमच हनी यानि की शहर और कुछ बुंदे लीबू का रस तो आप इन अच्छे से मिला लीजिए और मिलाने की पाद सबसे पहले आप अपने पेस को अच्छे से बोश करीए बोश करनी की बाद आप इस मिक्ष्र को अपने फेस अपलाई और अगर आपकी स्किन ऐली है तो आप इसमें जोडार एकने सहिं अक्रप्रबरा picturesare अगर आपकी ऑली है तो आपकी हाद में कोई ससके हो उर अपने किन मैं ये तो फेक्विंळ ने dubbed तो आप इस स्क्रब को अपने फेस पर जरूर ट्राय करें, यह बहुत अच्छा है, इससे कोई साइड डिपिक्ट नहीं होता है, सिर्फ आपको एक चीज का ध्यान दखना है, कि पांच मिंग से जादा इसक्रब अपने फेस पर आपको नहीं करना है, और करते वक्त आपको अ कमेंट करके मुझे जरूर बताएं, और आप ब्यूटी टीप्स और इसकिन केर की वीडियो के बारे में अगर और वी कुछ जानना चाते हैं, तो आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं नेक्स वीडियो उस पर जरूर बनाऊंगी, आप लोगों को मेरी अगर अच्छी लगी हो, अगर अच्छी लगी है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरी हर वीडियो को आप अपने दोस्तों के शाहर शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और सकता है मेरे बताएंवे ब्यूटी टीप्स आपके दोस्तों के भी काम आजाए, आप मेरी हर वीडियो को अपने दोस्तों के शाहर शेयर करिये और अब मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए, बाई बाई, रादे, रादे